एक्सरसाइज नंबर टू है match the column and write the answer in column C. अब इस पर देखिए इन्होंने आपको चार कॉलम्स अपनी तरफ से पहले ही दिए हैं। एक में सीरियल नंबर है one two three four five six इस तरह से लिखा हुआ है। कॉलम ए में जो वर्ड्स लिखे हुए हैं, जो फ्रेजेस लिखे हुए हैं, उसके बाद कॉलम एक और कॉलम है जिसमें नंबर उन्होंने दिया हुआ है जो कि अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर्स में A B C D E F इस तरह से, और फिर कॉलम बी में कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं। अच्छा, करना क्या है इसको अच्छी तरह से समझ लीजिए, क्योंकि ये यहाँ आंसर तो आपको मिल जाएगा, मैं आपको बता दूंगी ये है, लेकिन एग्जाम में अगर आपको इसी पैटर्न पे मिल जाता है क्वेश्चन तो फिर आप उसको कैसे करेंगे, ये तो आपको आना चाहिए ना। तो देखिए कॉलम ए में जो लिखा हुआ है वर्ड, जो वो उसकी आपने मीनिंग तलाश करनी है कॉलम बी में। अब कॉलम बी में जब आप उसकी मीनिंग आप तलाश कर लेंगे तो आपने वही वर्ड को कॉलम ए से कॉरिस्पॉन्ड करते हुए कॉलम सी में लिखना है। यानी जैसे उन्होंने एग्जाम्पल दी है कि कॉलम ए में लिखा हुआ है पुट डाउन, ठीक है, और उसके आगे लिखा हुआ है नंबर ए, और कॉलम बी में लिखा है ग्रांट ऑफ समथिंग, सही। जबकि ये जवाब जाहिर है कि ये सही नहीं है, तो सीधी तो जुम्बल्ड है, इसी में से तो लाइन में से आपने कॉलम बी में से तो आपने जवाब तलाश करना है। तो पुट डाउन का जो सही जवाब है वो आप देखिए कि कॉलम बी में जो ई नंबर पे लिखा हुआ है, यानी स्टॉप होल्डिंग समथिंग, ये इसका सही जवाब है। तो अब आप क्या करेंगे कि आप कॉलम वन में सीरियल नंबर वन में जो कॉलम ए में पुट डाउन लिखा हुआ है उसके सामने जो कॉलम नंबर सी है उसी रॉ में आप आएंगे तो उस रॉ में आप लिख देंगे स्टॉप होल्डिंग समथिंग, ठीक है, और ब्रैकेट में ई भी लिख देंगे। तो एग्जाम में भी अगर आपके पास आता है तो बिल्कुल इसी तरह आपने लिखना है कि जवाब भी लिख देना है और नंबर भी डाल देना है कि ये जवाब किस नंबर पे लिखा हुआ है। अच्छा, अब हम इसके सोल्यूशन की तरफ आ जाते हैं। देखें, पहला तो मैंने आपको बता दिया कि कॉलम ए में जो वर्ड है पुट डाउन, उसकी मीनिंग है स्टॉप होल्डिंग समथिंग, और ये कॉलम बी के ई नंबर पर लिखा हुआ है। नंबर टू जो है वो है ब्रिंग अबाउट, लेकर आना, कोई चीज़ ज़ाहिर कर देना। अब बी जो है, नंबर टू जो है, जो ब्रिंग अबाउट है, ये इसका आंसर लिखा हुआ है नंबर डी पर, to cause to cause something to happen, यानी किसी काम के हो जाने की का करना, कुछ ऐसा करना कि जिससे वो काम हो जाए, ब्रिंग अबाउट ये हो गया, ठीक है। तो ये नंबर डी पे लिखा है तो हमने यहाँ डी लिख दिया। इसी तरह नंबर थ्री पे लिखा हुआ है गो थ्रू। अब गो थ्रू जो है इसका जो जवाब है वो लिखा हुआ है नंबर जे पर, ठीक है, नंबर जे पे लिखा रीड और एग्जामिन थॉरली, तो हमने जवाब भी लिख दिया और नंबर भी डाल दिया आपकी आसानी के लिए। इसी तरह नंबर फोर पे देखिए लिखा है कंफर्ड अपॉन, ठीक है, कंफर्ड अपॉन। अब इसकी जो मीनिंग है, सही मीनिंग जो है वो नंबर ए पे लिखी हुई है, ग्रांट ऑफ समथिंग, यानी हमने किताब सबक के दौरान भी पढ़ा था कि कन्फर्ड अपॉन का मतलब है अता करना, किसी को कोई चीज़ दे देना, तो ग्रांट ऑफ समथिंग के मानी भी यही है।
फिर इसके बाद नंबर पाँच पे आपके पास लिखा हुआ है बाउंड टू, ठीक है। बाउंड टू का जो सही आंसर है वो देखिए नंबर बी है। Column number B, column number B में जो बी नंबर पे लिखा हुआ है be certain to, sorry B पे जो लिखा हुआ है uh, वो क्या है, बी सर्टन टू, तो ये इसका सही जवाब है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद आपके पास नंबर छः पे आप आ जाइए। नंबर छः पे लिखा है विद एन आयरन हैंड, तो विद एन आयरन हैंड का जो सही जवाब है वो एच नंबर पे लिखा हुआ है, यानी विद फुल फोर्स। तो हमने विद एन आयरन हैंड के सामने कॉलम सी में नंबर एच भी डाल दिया और उसके साथ साथ विद फुल फोर्स भी लिख दिया, यानी पूरी ताकत के साथ। नंबर सेवन पे है टू टैकल द मॉन्स्टर, इसका सही जवाब है नंबर एफ पे लिखा हुआ है टू डील और फेस ग्रेट प्रॉब्लम। तो आपकी बहुत बड़ी सी ग्रेट प्रॉब्लम जो है उसको फेस कर रहे होते हैं, बड़ी सी मुसीबत को, तो आप कहते हैं to tackle the monster. Monster कहते हैं ना बड़े से कोई देव हैकल चीज़ है, कोई खौफनाक चीज़ है, डरावनी सी चीज़ है, उसको कह रहे हैं। तो टैकल करना यानी इसको हैंडल करना, तो लिहाजा क्या हो गया, टू डील और फेस ग्रेट प्रॉब्लम। इसके बाद नंबर एट पे है bring to bear. Bring to bear, इसका सही जवाब नंबर जी पे लिखा हुआ है have an effect of something, यानी ब्रिंग टू बियर सामने लेकर आ जाना, किसी चीज़ का असर को सामने आ जाना, तो क्या होना, किसी चीज़ के असर का सामने आ जाना, तो अंग्रेज़ी में इसकी जो मीनिंग हो जाएगी have an effect of something. Number five पे है टू बरी द हैचेट, इसका सही जवाब है to end fight to make peace, ठीक है, लड़ाई को ख़त्म कर देना। वो कहते हैं ना कि चलो भाई लड़ाई लड़ाई माफ़ करो, अब तमाम चीज़ें ख़त्म कर दो, जो भी पुरा, पुरा, पुरानी बातें हैं उसको दफना दो, तो बस ये to end fight to make peace, क्या फाइट को एंड कर देना है और अमन कायम करना है। इसके बाद नंबर टेन पे है to deal sorry to lead someone to, to lead someone to, इसका जवाब लिखा हुआ है नंबर आई पे encourage to do an expected task. Lead करना क्या होता है, रहनुमाई करना, किसी की रहनुमाई करना। तो जब आप रहनुमाई करेंगे तो क्या करेंगे, ज़ाहिर है आप उसको इनकरेज करेंगे, एक ऐसा टास्क, एक ऐसा काम जो कि आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उसने करना चाहिए, अब आप उसकी हौसला अफजाई करेंगे करने के लिए, तो वो क्या करेंगे, आप इनकरेज करेंगे। So encourage to do an expected task, ठीक है। अब इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज।